वरुण गांधी के साथ जो हुआ उस पर मुझे कोई आश्चर्य नहीं है, ये तो होना ही था। और ये सज़ा है किसानों के लिए आवाज़ उठाने की, ये सज़ा है इस बात की कि किसानों का जो ब्रूटल मर्डर किया गया है उसको मर्डर ही करार देने की। ये सज़ा है कि हमारी पार्टी में रहकर तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम सच बोलोगे उसकी। और ये एक तरह से सिग्नल दिया गया है बाकी लोगों को भी कि अगर किसी के अंदर भी उमड़ रहा है सत्य के साथ खड़े होने का जज्बा या फिर सच्चाई बोलने के लिए अंदर से खून खौल रहा है, तो देख लो वरुण गांधी और उनकी मां मेनका गांधी वाला हिसाब किताब तुम्हारे साथ हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी ने अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी से वरुण गांधी और मेनका गांधी को हटा दिया है। ये दोनों ही किसानों के मुद्दे पर मुखर होकर बोल रहे थे और वरुण गांधी ने तो अभी लखीमपुर वाला वीडियो तक ट्वीट करके बोला कि अब तो और भी ज़्यादा साफ वीडियो आपके सामने आ गया है, इससे ज़्यादा साफ क्या चाहिए। और ये साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि ये मर्डर है और ये मर्डर नहीं किया जा सकता है। अपने सिर्फ प्रोटेस्टिंग फार्मर्स की प्रोटेस्ट को दबाने के लिए आप उनका मर्डर नहीं कर सकते हैं। और फिर उन्होंने ये भी बोला कि ये कुछ आपको कुछ हैंडल करना, कुछ करना चाहिए इससे पहले कि उनके मन में आपकी क्रूअल्टी और एरोगेंस दिखाई देने लग जाए, कि उनके मन में आ जाए कि आप कितने क्रूअल और एरोगेंट हैं। इसमें गलत क्या बोला था? कोई भी सरकार में होता है तो उसको सोचना तो यही पड़ता है कि हमारे बारे में इस तरह का इंप्रेशन ना हो, लेकिन नहीं, साहिब के खिलाफ कैसे बोल दिया, साहिब के डिसीजन के खिलाफ कैसे बोल दिया आपने। साहिब है, बस जो कह दिया सो कह दिया, आपको करना ही होगा। अब इससे आप एक और बात समझ सकते हैं, और वरुण गांधी का साथ जो हुआ वो एक बहुत बड़ा उदाहरण है ये समझने के लिए कि आखिर भारतीय जनता पार्टी में कोई भी शख्स, जब आप देखते हैं कि ये लोग कैसे हो गए हैं, ये कैसे किसी भी गलत चीज़ को डिफेंड करने बैठ जाते हैं, वो इसीलिए करते हैं। अब ये समझना मुश्किल नहीं है क्योंकि सब जानते हैं कि अगर आपने इनके मन की बात नहीं बोली, मन की बात, किसके मन की बात आप जानते हैं, अगर इनके आपने मन की बात नहीं बोली तो फिर आपको कुछ नहीं मिलेगा। और अगर आपको कुछ दिया भी गया है, कुछ छोटा मोटा कुछ भी दिया गया है, वो भी छिन जाएगा। हमारी पार्टी में रहकर आप हमारे खिलाफ नहीं बोल सकते, हमारे फैसलों के खिलाफ आप नहीं बोल सकते हैं। हमारे फैसले चाहे गलत आपको लग भी रहे हैं, आपको उसे सही साबित करने के लिए कुछ भी करना पड़ेगा। जैसे कि बहुत सारे इनके नेता हैं, इनकी ट्रोल आर्मी है, आईटी सेल है, वो बेहूदगी तक उतर जाती है किसी भी लेवल तक डिफेंड करने के लिए अपनी बातों को और अपनी पॉलिसीज को। तो अगर आप ये सब कुछ कर सकते हैं, यस मैन है, यस सर है, तो आप इस पार्टी में टिक सकते हैं। अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी अंतरात्मा है, कॉन्शियंस है, आपको सही और गलत का फर्क समझ में आता है, सही को सही और गलत को गलत बोलने की इच्छा शक्ति अंदर आपके जागती है, तो आप फिर इनके लिए नहीं बने हैं।
और वरुण गांधी के साथ जो हुआ, इसलिए मैं कह रही हूँ कोई आश्चर्य की बात नहीं है। और हाँ, यही पूरा सीन गोदी मीडिया के संपादक और एंकर्स के साथ भी है। आप लोग पूछते रहते हैं ना कि आखिर ऐसा क्या है, क्यों बोलते हैं, क्यों इतना इन लोगों के लिए बोलते हैं और क्यों हमेशा गलत को देखकर चुप हो जाते हैं। कारण यही है, जो है वो भी नहीं रहेगा, समझ जाइए। बहुत सारे उदाहरण हैं आपके सामने।